नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop. Maharashtra के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने घोषणा की है कि Diwali के बाद राज्य में धार्मिक स्थल और स्कूल दोनों खोल दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि तब तक राज्य के कल्याण के लिए आलोचना का सामना करने को तैयार हैं। इन सबके साथ साथ उन्होंने लोगों से पटाखे ना जलाने और त्योहार के बीच मास्क पहनकर रखने की अपील की है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Uddhav Thackeray ने कहा, Diwali खत्म होने दो, हम जल्द ही मंदिरों और धार्मिक स्थलों को खोलेंगे, लेकिन जब मंदिर खुले तब आप अपने चप्पल बाहर छोड़ें पर अपना मास्क नहीं। उन्होंने आगे कहा, कई वरिष्ठ नागरिक पूजा स्थलों पर जाते रहते हैं, मेरी आलोचना की जा रही है कि मंदिर अभी तक नहीं खुले हैं। Diwali के बाद हम मंदिरों को खोलने के लिए दिशा निर्देश तैयार करेंगे। जो मेरी आलोचना कर रहे हैं वो इसे जारी रखें। मैं अपने Maharashtra की सुरक्षा के लिए सभी आलोचनाओं का सामना करूंगा। दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों का जिक्र करते हुए सीएम ने कहा, प्रदूषण के कारण दिल्ली में मामले बढ़ गए हैं जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को कमजोर करते हैं। हम पटाखों पर प्रतिबंध लगा सकते थे पर हम ऐसा नहीं कर रहे हैं। आपने हमेशा मेरी बात सुनी है और मुझे पता है आप इस प्रक्रिया को बनाए रखेंगे। आप Diwali मनाएं दियों से, लेकिन पटाखों से नहीं। उन्होंने मास्क न पहनने पर जुर्माना लगाने की बात कही। बताया, मास्क नहीं पहनने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा। डॉक्टरों ने कहा है कि बिना मास्क वाला एक संक्रमित व्यक्ति 400 अन्य को संक्रमित कर सकता है। लोकल ट्रेनों को शुरू करने के मामले में Uddhav Thackeray ने कहा, हमने लगभग सब कुछ खोल दिया है और आर्थिक गतिविधियों में तेजी आ रही है। लोकल ट्रेनों के बारे में हम केंद्र के साथ बातचीत कर रहे हैं। पीयूष गोयल जी बहुत सहयोगी रहे हैं। जैसे ही हमें केंद्र से मंजूरी मिलती है, हम स्थानीय ट्रेनों को भी शुरू करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। उद्धव ने बार-बार आलोचना का जिक्र क्यों किया? दरअसल BJP धार्मिक स्थलों को खोले जाने की मांग कर रही थी। BJP का कहना था कि जब सब कुछ खुल ही रहा है तो धार्मिक स्थलों पर ताले क्यों, उन्हें भी खोल ही देना चाहिए। इसी मांग को लेकर BJP कार्यकर्ताओं ने 13 अक्टूबर को Mumbai के Siddhivinayak Mandir के बाहर प्रदर्शन भी किया था। राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी हुई थी। Mumbai के अलावा Shirdi में भी BJP कार्यकर्ताओं ने प्रोटेस्ट किया था। कुछ लोग अनशन पर भी बैठ गए थे। इस सबके बीच राज्यपाल Bhagat Singh Koshyari ने मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray को एक पत्र लिखा था। कहा था कि Uddhav Thackeray ने 1 जून को मिशन बिगिन अगेन की शुरुआत की थी, लेकिन 4 महीने बीतने के बाद भी धार्मिक स्थल नहीं खुले। पत्र में राज्यपाल ने लिखा था कि सरकार ने बार और रेस्तरां खोल दिए, लेकिन देवी देवताओं के स्थल नहीं खोले। आगे लिखा, आप Hindutva के मजबूत पक्षधर रहे हैं। आपने भगवान राम के लिए सार्वजनिक रूप से अपनी भक्ति दिखाई है। पिछले 3 महीनों में इस मुद्दे को लेकर कई सारे लोग मुझसे मिलने आए। इनमें धार्मिक नेता, एनजीओ नेता सब थे। इनकी मांग है कि धार्मिक स्थलों को खोल दिया जाए। आप आषाढ़ी एकादशी पर पंढरपुर के विट्ठल रुक्मणी मंदिर जाकर पूजा भी कर चुके हैं।
क्या आप अचानक Secular हो गए हैं, जिस शब्द से आपको चिढ़ है? हालाँकि इसका जवाब मुख्यमंत्री ने दिया था। उन्होंने कहा था कि उन्हें Hindutva साबित करने के लिए राज्यपाल से सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। आपके लिए खबर लिखी हमारी साथी उमा ने। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
खास जड़ी बूटियों से बना पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण। आज ही ले आए। पेट सफा पहली रात से ही असर दिखाता है और इसकी आदत भी नहीं पड़ती। पेट सफा, हर रोग दफा।